हेलो एवरीवन, तो आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे वन नेशन वन fertiliser के बारे में। ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है bpsc mains के लिए, और अगर नहीं भी होता है तो 66 के बाद ये मान लेते हैं कि कुछ भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो चलिए हम इसे शुरू करते हैं। तो देखिए, ये वन नेशन वन fertiliser का जो कॉन्सेप्ट है, इसमें ये बोला गया है कि अगर एक समराइज फॉर्म में देखें तो ये बोला गया है कि अब हम लोग एकमात्र ही ब्रांड रखेंगे जो कि फर्टिलाइज़र्स के लिए रहेगा। वरना हम लोग देखा करते थे कि बहुत सारा प्राइवेट कंपनी, बहुत सारे पब्लिक सेक्टर ही जो कंपनी हुआ करती थी, वो लोग अपना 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 फर्टिलाइज़र को बेचा करती थी और उसमें अपना लोगो लगाया जाता था। अब क्या क्या किया जाएगा इसमें, इसको PMBJP भी कहते हैं, ठीक है। आगे हम लोग देखेंगे इसका फुल फॉर्म क्या है, जिसमें बोला गया है कि एक सिंगल ब्रांड होगा फर्टिलाइज़र और लोगों के लिए, ठीक है। और इसको एक स्कीम के अंतर्गत लाया जाएगा PMBJP, जो कि ये पीएम जन उर्वरक परियोजना, ठीक है, जन उर्वरक, ठीक है। इसे इम्प्लीमेंट किया जा रहा है ministry of chemicals and fertilisers के द्वारा, ठीक है। और इसमें क्या किया जाएगा कि एक सिंगल ब्रांड रहेगा फर्टिलाइज़र के लिए, उसका लोगो रहेगा। इसमें जो पूरा जो पैकेट रहता है ना, इसमें जो टू टू थर्ड पार्ट रहेगा, लगभग कह सकते हैं हम लोग sixty six point six six percent, वहाँ पे जो ये PMBJP है, मतलब ये वाला ब्रांड है वन नेशन वन लोगो, ये इम्प्रिंटेड रहेगा और जिसका नाम हो जाएगा भारत करके, जैसे भारत जो भी प्रोडक्ट है, जैसे भारत यूरिया हो गया, ठीक है, भारत डीएपी हो गया, तो वैसे करके, और नीचे में थोड़ा जो भी कंपनी है उसका नाम रहेगा। तो ये एक तरह से समरी है। तो ONOF scheme क्या है, one nation one fertiliser scheme. तो companies can display their name, brand, logo and other relevant info in the one third of space, कि जो कंपनी है वो अपना नाम, ब्रांड, लोगो जो कुछ भी है वो वन थर्ड स्पेस में ही निपटा दे, उतना में ही दिखाए। बाकी जो टू थर्ड स्पेस है वहाँ पे रहेगा पीएम भारतीय जन उर्वरक जन उर्वरक परियोजना, ठीक है, इसका लोगो रखाया जाएगा, ठीक है। तो ये एक सिंगल ब्रांड होगा कि अब दस ब्रांड नहीं है कि यूरिया हो रहा है अलग, डीएपी अलग हो रहा है, पोटैश का अलग है, एनपीके पीके का अलग है, नहीं, इसका नाम रखा जाएगा भारत का प्रीफिक्स लगा करके, जैसे कि भारत यूरिया हो गया, भारत डीएपी हो गया, डाई अमोनियम फॉस्फेट, या भारत एमओपी हो गया, म्यूरिएट ऑफ पोटैश, या भारत एनपीके हो गया, ठीक है, जो कि होता है नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। तो ये सब ची-, सारे चीज़ों के लिए लगाया जाएगा for all the fertiliser company, मतलब जितने भी फर्टिलाइज़र कंपनी है वो सब लगाएंगे। अब जो भी स्टेट ट्रेडिंग एंटाइटीज़ है वो सब, और जो फर्टिलाइज़र मार्केटिंग एंटाइटी है, मतलब जितने भी कंपनी हैं जो फर्टिलाइज़र बनाते हैं, सबको अब भारत यूरिया, भारत मतलब भारत का ही प्रीफिक्स लगा करके एक ब्रांड लगाना होगा, ठीक है।
फिर क्या है कि ये अप्लाई जो होता है मतलब इसका बेनिफिट क्या है कि ये अब एक हो जाएगा ना कि हाँ एक गवर्नमेंट अप्रूवल अगर किसी चीज़ में मिलता है तो हम लोग को एक एश्योरेंस हो जाता है कि ये प्रोडक्ट बढ़िया होगा। तो एक तरह से गवर्नमेंट सिक्योरिटी हो जाता है, मतलब हो जाता है ना कि आ, कि एश्योरेंस कि हम लोग को अच्छा प्रोडक्ट मिल रहा है, assurance of a good quality product. पहला पॉइंट आप ये लिख सकते हैं that we are assured assurance of a good quality of product. दूसरा हो जाता है कि जो यूनिफॉर्मिटी है, एक यूनिफॉर्मिटी को मेंटेन किया जाएगा इन द fertiliser brand, जितना भी ब्रांड है उसमें एक यूनिफॉर्मिटी मेंटेन रहेगा, ठीक है, अक्रॉस द कंट्री। ये हो गया। तो ड्रॉबैक क्या है? तो ड्रॉबैक इसका ये है कि ये ना फर्टिलाइज़र कंपनी को डी इंसेंटिवाइज कर देगा from market undertaking making, making and brand promotion activities, जिसके कारण क्या होगा ना कि जो कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चर जो जो काम करते थे मैन्युफैक्चरर्स, वो लोग अब रिड्यूस हो जाएंगे and importers from the government. मतलब देखिए पहले डी मतलब कि जो जैसे हम लोग ही कुछ प्रोड्यूस करते हैं, अगर सब गवर्नमेंट के हाथ में ही चला जाएगा तो प्राइवेट लोग क्या करेंगे, ठीक है, ये अपना प्रमोशन कैसे करेंगे, अपना ब्रांड को कैसे आगे बढ़ाएंगे, ठीक है। अब तो सब कुछ मतलब एक ही ब्रांड के अंदर आएगा तो आ, किसी भी प्राइवेट इंडिविजुअल या प्राइवेट कंपनी हो गई उसका तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो यही हो जाता है कि जो भी फर्टिलाइज़र कंपनी है उनको डिस इन, इंसेंटिवाइज हो गया है, ठीक है। फिर क्या है कि अब कुछ भी खराबी होगा ना कोई भी स्टैंडर्ड में, कि अगर कोई भी प्रोडक्ट सही नहीं है या सही से काम नहीं कर रहा है, तो जो पूरा का पूरा ब्लेम होगा ना that will be on the government, that government he responsible है इस चीज़ के लिए, ठीक है, for not meeting the required standards. अगर कोई फर्टिलाइज़र सही नहीं है, या कभी-कभी होता है कि फर्टिलाइज़र में यूरिया कंटेंट ज़्यादा हो जाता है और सारा आ, बाकी जो एलिमेंट्स रहता है वो कम रहता है, या फिर हम लोग एन पी के का ही रेशियो देखते हैं उसको भी ऑल्टर कर दिया जाता है, तो ये सब इशू हो जाएगा। तो ये सब इशू जो रहेगा वो गवर्नमेंट पे ही आएगा कि गवर्नमेंट ही ख़राब किया है और ये सब था, ठीक है। तो ये ड्रॉबैक है और ये कुछ बेनिफिट्स हैं और ये पूरा स्कीम के बारे में था, one nation one fertiliser. Hope आपको ये अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और पढ़ते रहिए। Thank you so much.